देखिए उत्तर प्रदेश में फिल्म सिटी बनने जा रहे हैं इसका तो स्वागत, बहुत-बहुत स्वागत, मुख्यमंत्री जी के लिए बहुत-बहुत आभार, धन्यवाद, और लेकिन एक अन्भव है, ये अन्भव है कि सन्पिचानवे में पत्कालीन मुख्यमंत्री, लाइम सिटी ने भी फिल्म सिटी बना ही रोगा, मेरा बनना ये है कि ये फिल्म सिटी बनी थी लेकिन जिन लोगों ने जो बंबे से कलाकार यहां पर आए, मंबई से, उन लोगों ने सबको जमीने ली, सस्ते रेट पर जमीने मिली, लेकिन अब सबके सब लगभग 80% वो बड़े-बड़े ओफिस हैं, चाहे हो आज तक है, कोई भी ओफिस आज तक भी है उसमें, उन समने जमीने खरी लिए और वहां पर उनकी बड़े-बड़े कारेल हैं, तो इसका बविश्ची जो है हमारा, यह होना चाहिए, कि हम सक्ती से, इमानदारी से, और कहना चाहिए जो मेहनतकश, जो कर्मी है, चाहे वो मीडिया कर्मी ही क्यो नहीं है, चाहे वो एक फिल्म के इंडस्टी से जुड़ेगा क्यो नहीं, इसके अलावा अगर वो जो है, कहना चाहिए, कि आप दूरदशन और अकास्मानी से जुड़ेगा, जितना भी कर्मी हैं, जिसको हम संस प्रश्कत कर्मी कहते हैं उसको निश्चत रूफ से रोजगार मिलेगा बहुत बड़ा रोजगार मिलेगा और सबसे बना जो फाइदा होगा जो गरीब आदवी हैं जिसके कोई पूछने वाला ही नहीं जिससे कोई बात ही नहीं करता है चाहे वह आप जैसे मीडिया के लोग हूँ चाहें बड़े मीडिया के लोग हूँ उनकी वकत क्या है बांबे में जाके एक महीने दो महीने च्छे मेने में सारी पूंजी अपनी गवा देते हैं कमाने के बाद मिलता हूने कुछ भी नहीं एक पैसा उनों नहीं मिलता है और वह यह उम्मीद के साथ लगी रहते ह तक विoli शुश्षाइब हमिन कोई जों मिलता है अभी है चेतरीटा हूँ है बासे था पन्हाशन हाँ है और जब तक की बासेजम बासेजम जब तक यह कहना चाहिए जबारा एक जैसे कह सोरकारी जो वह कि बड़े-बड़ेजिकरी उनकी चलता डो Scolолодц वहां भी चलती है तो किसकी चलती है जो बड़े-बड़े अधिकारी है उनकी चलती है तो जो कंट्रूल है वो आम आदमी के पास जब ही आएगा जब ये यूपी और बिहार के आसपास के छेतर खासतोर से जैसे जमना एकसास बेज़ा बराया है इनोंने अच्छा है बड़िया है और यहां के लोगों के इंडस्टी में भी मेरा मानना यह है किस इंडस्टी में लोगों को यूपी बिहार पंजाब जो हमारे नजदीक राजिस्तान जैपुर इन लोगों को मद्द्देश का कुछ इलाका और ये अलाके जो यूपी से काफी नजदीक से हैं उन नजदीक के आलाकों में निस्जत रूप से इन लोगों को एक बहुत बड़ा फाइदा होने वाला है और सही मानी में अगर सेवा कर सकें तो मैं तो निस्जत रूप से योगी जी को इस बात के लिए बढ़ा ही नहीं आशिरबात बहुत हूँगा एक 87 वर्शी व्यक्ति जो 55 से रंकर्म जुड़ा हुआ है सबसे पहला नाट्रेक मैंने जब खेला था 1952 में तक भी सोचते मी नहीं कि जो है तब आई आई जो बाक फिल्म जो बोले वाली फिल्म है जब शुरूई हूँ थे उननीस सो चाथिस में तब से अपने में लोगों ने जो शंगर्स किया चारतर जो हमारा कलाकार था वो मुंबई के और भागा कोशिश कर रहे हैं कर रहे हैं केबल मेरा मानना से केबले की बात पर कहना चाहूँ आपके मीडिया के माथसाभी टीवी के माथिम से कि वो इस बात को प्रेसराइज कि आई जहां पर जमीन सस्ती हो वहीं पर एलेक्टिसिटी उनके निर्मान की तमाम चीजों को निश्र नहीं तो कम से कम कम से कम की मतद्द दे रहे हैं कि रंकर्मी बर्यली में ही बहुत ज़्यदा है, आप यह देखें बर्यली में जब इंटरनेशनल फैस्टिवल यहां पर होता है तो टूरिज्म नका विकास होता है, सारे हिंदस्तान की निए दुनिया की लोग आते हैं, चीन आ चुका है, चापन आ चुका है, अमेरिका आ छुका है। आप कौन सा देश यहां पर नहीं आया फगगनिस्टान आ चुका है। यह लंका से लेका और बंगला देश लेका सवाई है। तो यह बहुत बहुत ब़़ाइस कूप है वरेली में लेकिन सही shadingah mejor पहली कि तरह होका है। बहुत कलाकार हैं। यहीं पर कलाकारों की संक्राइब खाम से कमने यहोगी कलाकार, 2000 कलाकार जो स्टीट पर काम करता है, वो जो नुकल नाटकों में काम करता है, वो छोटी-छोटी नाटक करता है, लेकिन उनको सुविधाएं कहा है? मेरा मानना यह है, पुना मैंने विजन करूँगा, किसको एक रियल्टी में एक वास्तविक आधार पर इसे लेकि यहाएं, और वास्तविक आधार ऐसा ना रहे, कि होके चला जाए, कोई दूसरी सरकार आए, और फिर वहीं हम लटके के लटके रह जाएं, हम जो है विलकुल लटके उगे होगे नहीं लेणा चाहते हैं, हम चिपके रहना चाहते हैं, हमें चाहते हैं, कि हमारी इंड़स्टी हमें चॉब दें और यहां के कराकार को जो खास तोर से, जो शूकिया कराकार भी बनेगुए हैं, उन्हें भी विखसा एक्तामें, आगे मुड़ने का कि इस समय तो इंड़ेस्टे सभी के सभी पर मुकसाना है फिल्म के रहा हूजा किसी पर हूए तो आप मुने या आपके अजी कि मीडिया पर भी है देखिर आख़ारों पर भी एरड अतने नहीं मिल पा रहे हैं वो एक तो समस्य नेधियर दॉँन तरीका है देखिए हमने भाई ठीक है कोरोना काल में लॉक्डाउन लगाया है लेकिं लॉक्डाउन के बाज आज ही एक समाचारा है कि नदियां तो इस पीरिट बहुर गंदी हुए सारा का सारा पानी जिता सीवरों को सीधे गंगा नदी और जमना नदी नूसम्मा पहुंच थेटर बरेली से जुड़ा हूँ ऐसे तो यह अच्छी चीज है बरेली वालों के लिए क्या पूरे यूपी और यूपी के बाहर भी जो और प्रदेश हैं असपास के को अच्छा एक मौका मिलेगा अच्छा प्रेटफॉर्म मिलेगा और गॉर्मेंट को एक फिल्मों के ज विकास होगा कुल मिला के बहुत अच्छी योजना है और यह पूरी तरह से क्रियानवित भी होनी चाहिए कि क्योंकि पिछला कुछ ऐसे एक्स्पिरियंस रहे हैं कि बड़ी बड़ी योजना आ गए बड़े बड़े काम गोशित कर दिये गए है लेकिन वो पूरी तरह से अपने मकाम पर नहीं पहुंच है कभी कभी वो खाली क्या कहना चाहिए कि राजनेतिक जुम्ला होके रहे जाती है वो चीज़ें लेकिन खेर मुझे लग रहा है इस बार तो यह जो इस ट्रेप गवर्मेंट उठा रही है और जल्दी उठा रह स्टी बन रही है आपके फ्रिंट सेटी बन रही है निवेश भी आएगा और जो कलागार है उनको मौके मिलेंगे लेकिन अभी देश प्रदेश के अंदर इतनी विरोजगारी है इतनी सारी चीज़ें है हमें उन पर भी फोकस करना चाहिए है वो जब तक नहीं होंगे न देखिए अमोमन होता है कि हर चीज़ रिजल्ट में देखी जाती है कि उसका रिजल्ट क्या रहा है अब आपने फिल्म सेटी बना ली लेकिन उसको देखने वाले के जेब में पैसा भी तो होना चाहिए एक लिस्ट जब देखने वाला ही बे लोजगार पनप सकता है तो पहले हमें उसकी जो दूसरी चीज़ें हैं जो फिल्म सिटी को जिन्दा रखेंगी वो देखना भी जरूरी है इसके साथ साथ अभी जैसे कुछ मैंने देखा कि बॉंबे को लोग आए और उन्होंने हमारे चेफ मिनिस्टर जी से बातें की और कुछ प्लैनिंग की मैं लगता है इसमें यूपी के लोगों के जो हिस्सेदारी होनी चाहिए जो निवेश आएगा वो ठीक है लेकिन हमारे हमारे हैं जो फिल्म बनाना चाहते हैं फिल्म काम करना चाहते हैं उनको भी तो साथ बैठाई है ठीकिन पता लगा जैसे अभी भ फिल्म बनाने वालों सुवाइद नहीं प्लाने बहुत जरूरी है यह उसके बरेली के कालाकार इसमें उन लोगों को बहुत ज़्यादा पहुंचे गा एक तो आजकल जैसे ये करोना का मसला चल रहा है तो उसकी वज़ा से बंबई से जो भी कलाकार यहां से वहां रोजी रोटी की तलाश में भी गए थे खुझे से बहुत से तरह के काम और फिल्म स्रीटी में एक्टिंग ही नहीं तो रंग करिमियों के अलावा जो टैकनिकल हैंड वहां पर वर्क करते हैं वो भी वापस आए हैं यहां पर काकी और उनके अलावा जो नए लोग हैं जो यहां और जगाहों पर थोड़ी फिल्में बनाई रहे हैं, थोड़ा बहुत कुछ इस लाइन में काम कर रहे हैं, उन सभी को इसके इससे बहुत ज्यादा फायदा पहुचाएगा, रोजगार के अफसर भी बढ़ेंगे और लोगों को एक्टिंग का तो यहां पर अच्छे बहुत बच्छे कलाकाब हैं, नाटक का तो इसमें कोई शक नहीं है, और अगर आप राज्यों में देखें, तो वहां पर बहुत अच्छे स्थानिये कलाकारों को बहुत ज्यादा इसका बेनिफिट मिला है, उत्तर प्रदेश एक ऐसा प्रदेश है, जिसकी बढ़ी बढ़ी बदनसीवी अब तक रही है, यह के इतनी, इसकी आप देखेंगे, तो 90% लेंगए जो है हिंदी वो यूपी की भाषा है, खासतोर से हमारी बरेली की भाषा जो है, वो तो बिल्कुल फिल्मों के अंदर सेंट डिट्टू होई होती है, तो यहां के लोगों को और जो प्रदेश है, यहां की जो भी फिल्मे ब नालिज है, तो चुँके कोई भी चीज जब बनती है, तो जाहिर सी बात है, जो एडवांस टेक्नलोजी उसका मौजूद होती है, वो उसमें लगती है, जाहिर सी बात है, वो लगेगी लगेगी, तो हमको पूरी उम्मीद है, जो डिजिटल और जिस तरह की यह सारी चीज टेक्नलोजी उसका मौजूद है, जाहिर सी बात है, वो लगेगी, यहां और ऐसा हमें योगी जी की बातों से भी हमें बहुत उम्मीद जागी है, इससे पहले हमने तो काफी साल से हम इसमें हमारी संस्ता पूरी सक्रिय है, तो हम लोग अधानिय पालिवाल साभ हमारे हैं, जो राश्रिय अध्यक्षिय इंटरनेशनल फेस्टिवल उनके उसमें कराते हैं, तो हम लोग काफी मतलब मैं तो लखना हो गया था, तो पहले अगले जी मुखे मंतरी थे, तो उनके उसमें हमने ग्यापन भी दिया था इस विशह में, क्यूंकि हमको पता लगा था कि काफ भी इसके उपर वर्क हो रहा है, तो हम भी यह पहुंचे थे अपनी संस्था की तरफ से थोड़ा सा एप्रोच करने के लिए, कि हमारे भई जो जिले के आर्टिस्ट हैं, आस पास के हैं, वो भी थोड़ा इसको चाहते हैं, तो बहुत बड़ा, बहुती बड़ा, मैं तो सो बात करते हुए, लोगों से चर्चाएं करते हुए, मैं बॉम्बे भी रहा, मेरी भधी जी इस वोट हिबा नवाब जो है, वो काम करी रही है, तो वो भी मेरे सब लोगों के संपर्क से वहां पहुची, मेरे भी मतलब काफी लोग वहां पर हैं, मेरे, चुँके मैं बरेली पर जो यहां का महौल है वो तो बिलकुल वोई भाशा वोई चाल चलन वहीं की चीज़ें और लोकेशन्स यहां कितनी अच्छी हैं आगरा साइट चले जाएए जहां यह एक्सप्रेस वे जो है इस पर बन रहा है हमना एक्सप्रेस वे के वहां पर ग्रेटर नुड़ा और य बन चलन के लिहां की लिए जहां के लिए तो बहुत ही एजी और कलाकारों के लिए बड़ाएजी क्योंके कलाकार यहां पर जो जिस तरहां का महौल है भाशा के हसाब से तो वो तो वैसे हमारी प्रदेशिक भाशा का प्रेयोग जो है इसके अंदर मैं समझें था हूं 90% ब संसाच चुनके गई हैं और फिर्म डिस्टी के अंदर जितने भी अनुपम खेर हैं या जो यहां पर अभी परेश रावल जी भी इसमें इंटरिस्टेड हुए हैं जितने लोग जो इसके अंदर काम कर रहे हैं इसको बनाने के लिए जवाओ यूपी में उनकी खास दिल्चस सरकार है में तो सरकार का हाथ होता है तो सरकार जो प्रयास कर रही है मुझे लगता यह है कि हमारी भोजपरी फिल्मों के भी स्टार इसके अंदर पिछले उसमें काफी नोने इंटरस्ट लिया था इसके अंदर तो यहां पर उनी लोगों का योगदान मुझे बहुत ज्या है हमारी यूपी से भी बहुत ज्यादा इसी वज़ा से चुना गया है और उसका रिज्रेल्ट भी शायदे में देखने को मिल रहा है क्योंकि उन लोगों ने इसके लिए काफी मेहनत की है और बहुत अच्छे लोग इसके अंदर एप्रोच कर रहे हैं जो फिल्म लाइन से ब मेरी कई लोगों से मुलाखातिय जो दोर में भी हुई थी मैं बंबे भी रहा हूँ तो वहां भी मैज विशे में कोशिश जो भी मुझस से चुटी फृटी हो सकी तो मैंने वो की थी तब तो इसका बेनेफिट तो डेफिनिटली मिलेगा क्योंकि इस वक्त जतना कलाकार इ इस बार है सरकार के साथ और MP चुनके भेजे गए हैं वो तो वो हमारा कलाकारों का प्रतिनीदित कर रहे हैं और वो बाकाइदा इसके लिए काम भी कर रहे हैं यह उसी का परेडाम में लगता हूं